दोस्तों बाइक का माइलेज कैसे बढ़ाएं? आपके पास बिल्कुल नई बाइक है और आपको दिक्कत आ रही है कि आपकी बाइक माइलेज कुछ अच्छा नहीं दे रही है, तो आप कौन-कौन सी टिप्स को ध्यान रखें। दोस्तों पहला स्टेप आता है बाइक का माइलेज बढ़ाने में, आपको पीछे के टायर में 40 पीएसआई हवा करके रखना है, आगे के टायर में 25 पीएसआई। उसके बाद एक बात और ध्यान रखें, अपना यहाँ से किलोमीटर से मीटर से किलोमीटर नोट कर लो, और जैसे ही आपका 3000 किलोमीटर पूरा हो जाता है तो एक बार यहाँ से अपना बाइक का ऑयल लेवल चेक करो, क्या आपका बाइक में बराबर ऑयल है। और उसके बाद 6000 किलोमीटर पूरा होते ही अपनी बाइक का ऑयल चेंज करवा लो और ओरिजिनल ऑयल ही डालना है, ये ध्यान रखें। और हो सके तो अपनी सर्विस दोस्तों सर्विस सेंटर से ही करवानी चाहिए, वो भी अपनी निगरानी में। अब उसके बाद क्या करें माइलेज बढ़ाने के लिए, इससे ऑयल चेंज करवाने से तो आपका इंजन का लाइफ भी बढ़ जाएगा और माइलेज भी अच्छा देगा। उसके अलावा क्या करें, बाइक का चेन समय समय पर टाइट करवाते रहे। उसके अलावा दोस्तों इसमें आपका आरपीएम सेटिंग होती है, आप जब सर्विस सेंटर जाएंगे बाइक का तो उसको कहेंगे भाई इसका आरपीएम सही से सेट कर दो जिससे कि मेरा बाइक ठीक माइलेज दे, तो वो आपकी बाइक का आरपीएम ठीक से सेट कर देंगे। उससे भी बहुत फ़ायदा होता है दोस्तों और बाइक की परफॉर्मेंस बढ़ जाती है और ये बाइक आपकी मैक्सिमम परफॉर्मेंस पर वर्क करती है। अब दोस्तों कुछ लोगों की आदत होती है कि वो बाइक को ज़्यादा रेस देकर रवाना करते हैं, फिर काफ़ी ज़्यादा रेस देंगे और फिर Gear change करेंगे, फिर ज़्यादा रेस देंगे और Gear change करेंगे, फिर ज़्यादा रेस देंगे Gear change करेंगे। तो इस आदत को आप बिल्कुल ही छोड़ दें। आपको क्या करना है, बाइक को आराम से रवाना करना है, फिर धीरे धीरे रेस बढ़ाना है, फिर Gear change किया, फिर धीरे धीरे रेस बढ़ाना है, फिर Gear change किया, ऐसे आराम से चलाना है। दोस्तों हम यदि नॉर्मल बाइक को रेसिंग बाइक की तरह चलाएंगे तो वो माइलेज कैसे देगी, माइलेज दे ही नहीं सकती। इसीलिए ध्यान रखें यह नॉर्मल बाइक है, इसको आराम से चलाना। जितना आप आराम से चलाएंगे उतना आपका इंजन भी ज़्यादा चलेगा और माइलेज भी ज़्यादा देगा। और ध्यान रखें हो सके तो ये दोस्तों जो इकोनॉमी स्पीड दे रखी है 30 से 50 के बीच की जो स्पीड है ये इकोनॉमी स्पीड है, यानी इसमें आपकी गाड़ी सबसे ज़्यादा माइलेज देती है। तो आप इसी स्पीड में यदि इसके इसी बीच में यदि आप चलाएंगे, यानी 50 तक हाईएस्ट चलाएंगे, तो आपको माइलेज में काफ़ी अंतर देखने को मिलेगा। और दोस्तों इमरजेंसी है तो ही स्पीड में चलाना चाहिए, मैं तो यह कहूँगा, नहीं तो नॉर्मल है, ज़्यादा इमरजेंसी नहीं है तो 50 की हाईएस्ट स्पीड तक ही बाइक चलाएं। और दोस्तों आप 3-4 महीने चला कर देखें, आपकी बाइक का बहुत रिजल्ट चेंज हो जाएगा। और समय समय पर ऑयल तो ज़रूर चेंज करवाना है, इसीलिए किलोमीटर कहीं पे नोट करके रख दो, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है दोस्तों। और video कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं, चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।